Hello guys, welcome to our YouTube channel study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ लेके आई हूँ। तो देखिए, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे most important top hundred one liner questions जो आपके आगामी एग्ज़ाम, चाहे वो सेंट्रल लेवल के हों या फिर स्टेट लेवल के हों, सभी आगामी एग्ज़ाम्स के लिए ये top hundred questions most important हैं। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी भी हमारी YouTube channel study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड सिक्स के यहाँ पे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। सुबह दस बजे और शाम आठ बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार किस वर्ष पारित हुआ? तो देखिए, सूचना का अधिकार जो है ये पास हुआ वर्ष 2005 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पीले रंग का पूरक रंग कौन सा है? तो पीले रंग का जो पूरक रंग होता है ये होता है आपका नीला रंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, फोटोग्राफी में कौन सा रासायनिक द्रव्य प्रयोग किया जाता है? देखिए, फोटोग्राफी में रासायनिक द्रव्य जो प्रयोग किया जाता है उसका नाम है सिल्वर ब्रोमाइड। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल में एक नए राष्ट्र का उद्भव हुआ, उसका नाम क्या है? तो देखिए, इसका नाम है दक्षिण सूडान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, लोकसभा के अध्यक्ष का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? लोकसभा के अध्यक्ष का जो चुनाव है ये लोकसभा के सदस्यों द्वारा किया है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इतिहास का जनक किसे कहा जाता है? तो देखिए, इतिहास का जनक कहा जाता है हेरोडोट्स को। हेरोडोट्स को इतिहास का जनक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है? सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यों की संख्या है पाँच। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यूनाइटेड किंगडम किसका उत्तम उदाहरण है? तो देखिए, यूनाइटेड किंगडम ये उत्तम उदाहरण है संवैधानिक राजतंत्र का। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह में क्या उपबंध किया गया है? भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता उन्मूलन का उपबंध किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राज्यपाल का मुख्य सलाहकार कौन होता है? देखिए, राज्यपाल का मुख्य सलाहकार होता है मुख्यमंत्री। गाइस, वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगला देखिए, किसके द्वारा एकाधिकार प्रतियोगिता का सिद्धांत विकसित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकाधिकारी प्रतियोगिता का सिद्धांत ये विकसित किया गया है ई एच चैम्बरलिन के द्वारा। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डब्ल्यू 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 का पूरा नाम क्या है? तो देखिए डब्ल्यू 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 इसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब। अगला क्वेश्चन है आपका, कंप्यूटर के घटक उचित रूप से जोड़े गए हैं तथा कार्यरत हैं, इसे सुनिश्चित करने वाली कौन सी जांच प्रक्रिया है? तो देखिए इसको सुनिश्चित करने वाली जो जांच प्रक्रिया है इसका नाम है बूटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, वेबसाइट के प्रथम पृष्ठ को क्या कहा जाता है? वेबसाइट के प्रथम पृष्ठ को कहा जाता है होम पेज। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सीडी रोम का जीवन काल यानी लाइफ स्पैन लगभग कितना होता है? तो देखिए एक सीडी रोम का जीवन काल यानी लाइफ स्पैन जो होता है ये लगभग पाँच वर्षों का होता है, पाँच वर्ष चलता है ये। अगला है आपका, लेंस का विद्युत चुंबकीय सिद्धांत किसके परिवर्तन के सिद्धांत का परिणाम है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऊर्जा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक न्यूट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, एक प्रोटॉन और एक अल्फा कण समान गतिज ऊर्जा से गतिमान हैं। कणों, इन कणों के वेग सही आरोही क्रम क्या होगा? तो देखिए इन कणों के वेग का सही आरोही जो क्रम है ये हो जाएगा पहले अल्फा कण, फिर न्यूट्रॉन, फिर प्रोटॉन और फिर इलेक्ट्रॉन। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कांच, हीरा और जल में प्रकाश के वेग का सही अवरोही क्रम क्या है? तो देखिए इनमें सही अवरोही क्रम हो जाएगा हीरा, फिर कांच और फिर जल। अगला देखिएगा, एंगस्ट्रॉम से किसका मापन किया जाता है? एंगस्ट्रॉम से मापन किया जाता है प्रकाश के तरंगों की लंबाई का, प्रकाश तरंगों की लंबाई का एंगस्ट्रॉम से मापन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सूक्ष्म विद्युत धारा का पता लगाने के लिए, सूक्ष्म विद्युत धारा का पता लगाने के लिए एवं मापन के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए इस उपकरण का नाम है गैल्वेनोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, विद्युत आवेश के बीच के आकर्षण एवं विकर्षण के सिद्धांत की खोज किसने की थी? विद्युत आवेश के बीच आकर्षण एवं विकर्षण के सिद्धांत की खोज की थी कूलम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पीछे का दृश्य देखने के लिए कौन से दर्पण का प्रयोग किया जाता है? देखिए पीछे के दृश्य को देखने के लिए उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। अगला है आपका, रेडियो का आविष्कार किसने किया था? रेडियो का आविष्कार किया था मार्कोनी ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्कोनी ने।
रेडियो का आविष्कार किया था। अगला देखिएगा, लिफ्ट का आविष्कार किसने और कब किया था? लिफ्ट का जो आविष्कार है ये ई जी ओटिस ने किया था। कब किया था ये भी पूछा जा सकता है। तो देखिए 1852 में ई जी ओटिस ने लिफ्ट का आविष्कार किया था। अगला देखिएगा, प्रकाश के मापन से संबंधित भौतिकी की शाखा को क्या कहते हैं? प्रकाश के मापन से संबंधित भौतिकी की शाखा को फोटोमीटरी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पृथ्वी का ऊपरी वायुमंडल सूर्य की ऊर्जा का कुल कितना भाग अंतरिक्ष में प्रतिबंधित करता है? तो देखिए कुल एक तिहाई भाग, इसका राइट आंसर हो जाएगा एक तिहाई भाग। अगला है आपका, विद्युत बल्ब के निर्माण में किन गैसों के संयोजन का प्रयोग किया जाता है? विद्युत बल्ब के निर्माण में ऑक्सीजन और ऑर्गन दो गैसों के संयोजन का प्रयोग किया जाता है। अगला देखिएगा, चुंबकीय तीव्रता का मापन किस इकाई में किया जाता है? चुंबकीय तीव्रता का जो मापन है ये और स्टेट में किया जाता है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, थर्मल आयनीकरण के सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले भारतीय वैज्ञानिक कौन थे? थर्मल आयनीकरण के सिद्धांत का प्रतिपादन प्रतिपादन करने वाले भारतीय वैज्ञानिक थे मेघनाथ साहा। मेघनाथ साहा थे। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसने और कब सर्वप्रथम पराबैंगनी किरणों का अवलोकन किया था? तो देखिए पर सर्वप्रथम पराबैंगनी किरणों का अवलोकन किया था जोहान विल्हेम ने, जोहान विल्हेल्म रिटर ने 1801 ईस्वी में। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सामान्य परिस्थिति में हवा में ध्वनि का वेग कितना होता है? सामान्य परिस्थिति परिस्थितियों में हवा में ध्वनि का जो वेग होता है ये 300 मीटर प्रति सेकंड होता है, ये ध्यान दीजिएगा आप। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इकाइयों की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में मूल इकाइयाँ कितनी हैं? तो देखिए इकाइयों के अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में मूल इकाइयाँ हैं आपकी छः, छः मूल इकाइयाँ हैं, तो ये ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन देखिए गाइस, वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखिए most important top hundred question आप सभी के लिए लेके आई हूँ मैं आज की इस वीडियो में, तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। इसके अलावा रात आठ बजे आपका Uttarakhand Top 20 जो क्वेश्चंस हैं ये डिटेल आपको समझाए जाते हैं। एक क्वेश्चन के साथ बहुत से क्वेश्चन आपके वहाँ पे प्रिपेयर कराए जा रहे हैं, तो आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। और संडे के दिन आपका free of cost test series आपको प्रोवाइड कराया जाता है, जो आपकी, जो कि आपका फुल लेंथ टेस्ट है, तो आप चाहें तो इसको ज्वाइन कर सकते हैं। संडे को आपको इसका लिंक दे दिया जाता है, जिससे आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज़ को डाउनलोड कर सकते हैं। और रात को इसका सॉल्यूशन वीडियो उसी दिन संडे को रात आठ बजे इसका सॉल्यूशन वीडियो भी आप सभी को प्रोवाइड कराया जाता है, तो आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे YouTube channel study with aim पर आपके लिए कराई जा रही हैं। ये देखिए, ये टेस्ट सीरीज़ आप आयोग के बेस्ड पर बनाया गया है, तो आपके आगामी एग्ज़ाम के लिए ये टेस्ट सीरीज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, तो आप चाहें तो ज्वाइन कर लीजिएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, विद्युत आवेश का पता लगाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? विद्युत आवेश का पता लगाने के लिए देखिए इलेक्ट्रोस्कोप का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस लेंस का उपयोग करते हुए निकट दृष्टि दोष दूर किया जा सकता है? तो देखिए ये लेंस है आपका अवतल लेंस, जिसका प्रयोग करते हुए निकट दृष्टि दोष दूर किया जा सकता है। अगला है आपकी कूलम किसकी इकाई है? कूलम इकाई है विद्युत आवेश की। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? पृथ्वी अपनी धुरी पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। अगला देखिएगा, कौन सा ग्रह अपनी धुरी पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करता है? तो देखिए ये ग्रह है शुक्र ग्रह, जो अपनी धुरी पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करता है। अगला देखिएगा, सूर्य में कौन सी गैस सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है? तो देखिए सूर्य में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली जो गैस है इसका नाम है हाइड्रोजन गैस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी से दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो देखिए पृथ्वी से जो दिखाई देता है ये सबसे चमकीला ग्रह है शुक्र ग्रह। अगला क्वेश्चन है आपका, हमारे सौर मंडल का सबसे चमकीला तारा कौन सा है? देखिए सौर मंडल का सबसे चमकीला जो तारा है ये है साइरियस। साइरियस तारा सबसे चमकीला तारा होता है। अगला देखिएगा, सौर मंडल की आयु कितने वर्ष है? सौर मंडल की जो आयु है ये 4.6 बिलियन वर्ष है। अगला है आपका, सूर्य का वार्षिक चक्कर लगाने लगाकर पृथ्वी कितने किलोमीटर की दूरी तय करती है? सूर्य का वार्षिक चक्कर लगाकर पृथ्वी 966 मिलियन किलोमीटर की दूरी तय करती है। अगला देखिएगा, सूर्य का चक्कर लगाते हुए पृथ्वी की प्रति मिनट गति क्या होती है? सूर्य का चक्कर लगाते हुए पृथ्वी की प्रति मिनट जो गति होती है ये होती है 1600 किलोमीटर से अधिक। अगला है आपका, भूमध्य रेखा पर सूर्य वर्ष में कितनी बार सीधा चमकता है? तो देखिए भूमध्य रेखा पर सूर्य वर्ष में केवल दो बार सीधा चमकता है। अगला देखिएगा, आंखों से दिखाई देने वाला सबसे दूरस्थ खगोलीय पिंड अर्थात एंड्रोमीडा की ग्रेट गैलेक्सी पृथ्वी से कितने प्रकाश वर्ष की दूरी पर है? तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा 2.2 मिलियन प्रकाश वर्ष। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हमारी आकाश गंगा का सबसे बड़ा तारा कौन सा है? हमारी आकाश गंगा जो है इसका सबसे बड़ा तारा है प्रोक्सिमा सेंटोरी। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सूर्य कलंक की खोज करने वाला सबसे पहला वैज्ञानिक कौन था? सूर्य कलंक की खोज करने वाला सबसे पहला जो वैज्ञानिक था इसका नाम था गैलीलियो। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सा पुच्छल तारा छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है? तो देखिए छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देने वाला जो पुच्छल तारा है इसका नाम है हेली पुच्छल तारा। अगला क्वेश्चन है आपका, सूर्य और पृथ्वी के बीच, सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी कितनी है? सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी है fifty into ten to the power six kilometre, fifty into ten to the power six kilometre दूरी है। अगला देखिएगा, सूर्य का आकार पृथ्वी से कितना बड़ा है? तो देखिए सूर्य का जो आकार है ये पृथ्वी से 109 गुना बड़ा है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य का वजन पृथ्वी से कितना अधिक है? सूर्य का वजन पृथ्वी से अधिक है तीन लाख तीस हजार गुना अधिक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, किसी अन्य ग्रह के आकार को मापने वाला पहला व्यक्ति कौन था? किसी अन्य ग्रह के आकार को मापने वाला पहला व्यक्ति था क्रिश्चियन ह्यूजेंस, क्रिश्चियन ह्यूजेंस था। अगला देखिए, जिस मार्ग पर ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं उसे क्या कहते हैं? तो देखिए जिस मार्ग पर ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं उन्हें कहा जाता है एलिप्स। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चंद्रमा तारामंडल से वापस अपनी स्थिति में जाने में कितना समय लेता है? चंद्रमा तारामंडल से वापस अपनी स्थिति में जाने में 28 दिन का समय लेता है। अगला देखिएगा, कौन सा ग्रह सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करने में सबसे कम समय लेता है? तो देखिए ये ग्रह है आपका बुध ग्रह। बुध ग्रह इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिए, किस ग्रह के प्राकृतिक उपग्रहों की संख्या सर्वाधिक है? सर्वाधिक यानी 63 है। तो देखिए ये बृहस्पति ग्रह है जिसकी प्राकृतिक उपग्रह की संख्या सर्वाधिक होती है। अगला देखिए, उन दो ग्रहों के नाम बताइए जो पूर्वी आकाश से मॉर्निंग स्टार और पश्चिमी आकाश से इवनिंग स्टार के रूप में दिखाई देते हैं। तो देखिए ये ग्रह हैं आपके बुध ग्रह और शुक्र ग्रह, ये दो ग्रह हैं। अगला देखिएगा, किस वैज्ञानिक ने सबसे पहले पता लगाया था कि मंगल ग्रह का दिन भी पृथ्वी के दिन के समान लगभग 24 घंटे लंबा होता है? तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा जियोर्डानो ब्रूनो। जियोर्डानो ब्रूनो इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सूर्य की किरण पृथ्वी की यात्रा पूरी करने में कितना समय लेती है? सूर्य की किरण पृथ्वी की यात्रा पूरी करने में जो समय लेती है ये है 500 सेकेंड। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जिस दिन सूर्य पृथ्वी के सर्वाधिक निकट होता है उस दिन को क्या कहते हैं? जिस दिन सूर्य पृथ्वी के सर्वाधिक निकट होता है उस दिन को कहा जाता है उपसौर। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस ग्रह द्वारा सूर्य की परिक्रमा गति के अवलोकन के आधार पर जोहानेस केपलर ने अपनी तीन सिद्धांतों की रचना की? तो देखिए ये ग्रह है मंगल ग्रह। मंगल ग्रह बिल्कुल करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। अगला देखिएगा, सौर मंडल का केंद्र कौन सा है? सौर मंडल का केंद्र होता है सूर्य। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसने सबसे पहले यह पता लगाया था कि सूर्य ग्रह पूरी तरह से बादलों से घिरा हुआ है? तो देखिए ये पता लगाया था क्रिश्चियन ह्यूजेंस ने। क्रिश्चियन ह्यूजेंस ने ये पता लगाया था कि शुक्र ग्रह पूरी तरह से बादलों से घिरा है। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका, हमारी आकाशगंगा में तारों के बीच सूर्य के मार्ग को क्या नाम दिया गया है? हमारी आकाशगंगा में तारों के बीच सूर्य के मार्ग को क्रांति व्रत, कांति व्रत नाम दिया गया है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सूर्य का दिखाई देने वाला भाग क्या कहलाता है? तो देखिए सूर्य का जो भाग दिखाई देता है इसको कहा जाता है फोटोस्फीयर। फोटोस्फीयर कहा जाता है इसको, तो आप ये ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, शनि के चक्रों की खोज किसने और कब की थी? शनि के चक्रों की जो खोज की थी ये गैलीलियो ने की थी। कब की थी? देखिए 1610 ईस्वी में गैलीलियो ने शनि के चक्रों की खोज की थी। अगला क्वेश्चन है, सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करते हुए पृथ्वी कितनी दूरी तय करती है? सूर्य की एक परिक्रमा करते हुए जो पृथ्वी होती है ये 9.4 point four into ten to the power eight kilometre दूरी तय करती है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सूर्य में कौन सी गैस सर्वाधिक पाई जाती है? तो देखिए सूर्य में सर्वाधिक पाई जाने वाली जो गैस है ये है हाइड्रोजन गैस। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हमारी आकाश गंगा में नक्षत्रों की संख्या कितनी है? तो देखिए हमारी आकाश गंगा में नक्षत्रों की जो संख्या है ये है ट्वेल्व, बारह है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हार्मोनीज ऑफ द वर्ल्ड पुस्तक किसने लिखी थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हार्मोनीज ऑफ द वर्ल्ड ये पुस्तक लिखी थी जोहानेस केपलर ने। जोहानेस केपलर ने ये पुस्तक लिखी थी। अगला देखिएगा, न्यूबर नेबुलर हाइपोथीसिस, नेबुलर हाइपोथीसिस किसके उद्गम का सिद्धांत है? तो देखिए नेबुलर हाइपोथीसिस ये सौर मंडल के उद्गम का सिद्धांत है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यूरोपा किसका उपग्रह है? तो देखिए यूरोपा जो उपग्रह है ये बृहस्पति का एक उपग्रह है। अगला देखिएगा, सूर्य के बाहर, सूर्य से बाहर की ओर गिनती करते हुए सौर मंडल का आठवां ग्रह कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूर्य से बाहर की ओर जब हम गिनती करते हैं तो सौर मंडल का आठवां ग्रह होता है नेपच्यून। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी किस गति से सूर्य का चक्कर लगाती है? तो देखिए पृथ्वी जो है ये सूर्य का चक्कर लगाती है 29.7 किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से। अगला देखिएगा, किसे पहला खगोल शास्त्री माना जाता है? पहला खगोल शास्त्री माना जाता है जोहानेस केपलर को। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसने सबसे पहले पृथ्वी के ग्लोब की दूरी मापी थी? तो देखिए सबसे पहले पृथ्वी के ग्लोब की जो दूरी मापी थी ये इराटोस्थेनीस ने मापी थी। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका, प्रतिबिंबित टेलीस्कोप जो कि विश्व के सबसे बड़े ऑप्टिकल टेलीस्कोप के रूप में प्रयोग किया जाता है के सिद्धांत की खोज किसने की थी? तो देखिए प्रतिबिंबित टेलीस्कोप के सिद्धांत की खोज की थी आइजक न्यूटन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पृथ्वी की कितने प्रतिशत अनियमित सतह अपनी देखिए अनियमित सतह पानी से घिरी हुई है? पृथ्वी के कितने प्रतिशत अनियमित सतह पानी से घिरी हुई है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है सेवेंटी परसेंट। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, टेलीस्कोप द्वारा खोजा गया पहला ग्रह कौन सा था? टेलीस्कोप द्वारा जो ग्रह पहले खोजा गया था इसका नाम था यूरेनस। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस ग्रह का द्रव्यमान, आकार और घनत्व पृथ्वी के समान है? तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है शुक्र, शुक्र ग्रह। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा आपका, ईमेल संदेशों के लिए स्टोरेज क्षेत्र को क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ईमेल संदेशों के लिए स्टोरेज क्षेत्र को कहा जाता है मेल बॉक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बृहस्पति, बृहस्पति ग्रह सूर्य के चारों ओर अपनी कक्षा में एक परिक्रमा में कितना समय लेता है? तो देखिए बृहस्पति ग्रह सूर्य के चारों ओर अपनी कक्षा में एक परिक्रमा में 11.86 वर्ष लेता है। अगला है आपका computer program high level programming language में लिखे जाते हैं, तथापि प्रोग्राम के मानव पठनीय पार्ट को क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा सोर्स कोड। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एट बिट्स के ग्रुप को क्या कहते हैं? आठ बिट्स के ग्रुप को कहा जाता है, सॉरी एक क्वेश्चन छूट गया यहाँ पे। देखिए किसी ऑब्जेक्ट या टेक्स्ट को मूव करते समय माउस बटन के नीचे होल्ड करने को क्या कहा जाता है? तो देखिए इसको कहा जाता है ड्रैगिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एट बिट्स को के ग्रुप को क्या कहते हैं? आठ बिट्स के ग्रुप को कहा जाता है बाइट। अगला क्वेश्चन है आपका, कंप्यूटर के किस हार्डवेयर डिवाइस को कंप्यूटर का ब्रेन कहते हैं? कंप्यूटर के किस हार्डवेयर डिवाइस को कंप्यूटर का ब्रेन कहा जाता है? तो ये कहा जाता है सीपीयू को। ध्यान दीजिएगा, देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट कंप्यूटर के क्वेश्चन भी हैं इसमें, तो आपके आगामी एग्जाम में कंप्यूटर के जो क्वेश्चन हैं ये मोस्ट हैं, तो आप हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, नोट डाउन जरूर कर लें इन क्वेश्चंस को। अगला क्वेश्चन है आपका, यद्यपि एक ही समय में कई प्रोग्राम खोले जा सकते हैं, लेकिन कितने प्रोग्राम एक्टिव हो सकते हैं? तो देखिए केवल एक प्रोग्राम जो होता है ये एक्टिव होता है, लेकिन हम बहुत सारे प्रोग्राम खोल सकते हैं। अगला देखिए, भारत में वर्तमान मुद्रा प्रणाली का प्रबंधकर्ता कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में वर्तमान मुद्रा प्रणाली का प्रबंधकर्ता जो है यह भारतीय रिजर्व बैंक। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलाफत आंदोलन किसका विरोध करने के लिए आयोजित किया गया था? खिलाफत आंदोलन जो है ये टर्की का विघटन, टर्की का विघटन का विरोध करने के लिए आयोजित किया गया था। अगला देखिएगा, योजना आयोग को स्थापित किए जाने का वर्ष कौन सा था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, योजना आयोग को स्थापित किए जाने का जो वर्ष था ये था 1950। बाद में इसका नाम नीति आयोग कर दिया गया। अगला देखिएगा, किस वर्ष भारत, किस वर्ष तक भारत में एक पार्टी का प्रभुत्व था? तो देखिए भारत में एक पार्टी का प्रभुत्व था उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी तक। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के किस भाग को संविधान की आत्मा के रूप में वर्णित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए भारत के संविधान के उद्देशिका भाग को संविधान की आत्मा के रूप में वर्णित किया गया है, उद्देशिका को। अगला देखिएगा, संविधान सभा ने संविधान किस तिथि को अपनाया था? संविधान सभा ने संविधान जो है ये अपनाया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मेहरौली में जंग रहित लौह स्तंभ किसने स्थापित किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मेहरौली में जंग रहित लौह स्तंभ जो है ये स्थापित किया था गुप्त, गुप्त वंश ने। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? तो देखिए प्रसिद्ध जो गायत्री मंत्र है ना ये लिया गया है ऋग्वेद से। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। देखिए आपको सीरियल वाइज यहाँ पे क्वेश्चन कराए गए हैं, कंप्यूटर के, संविधान के, हिस्ट्री के एंड साइंस के सब मिक्सअप क्वेश्चन कराए गए हैं, तो नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके आगामी एग्जाम के लिए। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, खानवा के युद्ध में बाबर द्वारा पराजित किया जाने वाला राजपूत राजा कौन था? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, खानवा के युद्ध में बाबर द्वारा पराजित किया जाने वाला राजपूत राजा था राणा सांगा, ये था राणा सांगा। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रामकृष्ण मिशन का संस्थापक कौन था? देखिए रामकृष्ण मिशन के संस्थापक थे स्वामी विवेकानंद। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कानपुर में गदर का नेतृत्व किसने किया था? तो देखिए कानपुर में गदर का नेतृत्व किया था नाना साहिब ने। अगला क्वेश्चन है, और निकोबार द्वीप समूहों को अलग करता है, ये जलाशय है आपका ten degree channel, ten degree channel, ये जलाशय अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है। लास्ट क्वेश्चन देखिए आज की इस वीडियो का, स्वतंत्रता के बाद विकसित किया गया पहला बंदरगाह कौन सा था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कीजिएगा। स्वतंत्रता के बाद विकसित किया गया पहला जो बंदरगाह था इसका नाम था कांडला बंदरगाह, ये बंदरगाह था कांडला बंदरगाह। ओके गाइज, आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारे YouTube channel study with aim को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सअप ग्रुप्स में। मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।